हे गाइस देखो मैंने आपको Affle india बताया था, लगभग बहुत पहले बताया था, बहुत पहले का मतलब एक साल होने वाला है भाई, या तो हो भी गया होगा, सही है। लगभग मैंने उसको आठ सौ रुपये से बोलते बोलते थाउजेंड टू थाउजेंड, मतलब Affle india के बारे में मैंने इतने सारे, मतलब मैं आपको बोलूँ वीडियोस बना दिए, मुझे वन टू थ्री ऐसे भी अगर मैं काउंट करना स्टार्ट करूँगा तो मैं खुद ही कंफ्यूज हो जाऊँगा, सही है। तो आजकल के डेट में हो क्या रहा है कि भाई Affle Affle india five thousand तो गया, सिक्स थाउजेंड चला गया। अब इतना महंगा स्टॉक खरीदना मुश्किल हो रहा है लोगों को, क्यों? क्योंकि बजाज फाइनेंस भी तो फाइव थाउजेंड का है भाई, और भी बड़े बड़े जो स्टॉक है वो भी तो फाइव थाउजेंड का, मारुति कितने का, वो भी सिक्स सेवन थाउजेंड का है, तो वो भी देखो पहुंच गया। तो ये बड़े स्टॉक में आने लगा भाई, है कि नहीं। अब इसको बोनस देने की जरूरत है मेरे हिसाब से, सही है। चलो बाकी उनकी मर्जी भाई, तो मैं बोलना चाहता हूँ कोई दिक्कत की बात नहीं है। और भी एक ऐसा स्टॉक है जो लगभग टू एटी के आसपास है, वो भी थोड़ा Affle india के आसपास से मिलता जुलता है। देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि भाई आप Affle india को बेच दो, बिल्कुल नहीं, सही है। मेरा इससे ये वास्ता नहीं है कि आप Affle india को बेच दो, ऐसा नहीं है। देखो भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप Affle india को बेचना चाहते हो, मुझे पता है कि आपका पैसा डबल या हो सकता है डबल से भी ज़्यादा हो गया, तो मैं आपको इतना बताना चाहता हूँ कि भाई अगर आप आए हो केवल एक लाख को दो लाख बनाने के लिए, तो भाई क्या हो जाएगा, है कि नहीं। एक लाख से दो लाख बना कर क्या कर लोगे, कुछ भी नहीं हो पाएगा। ऐसे भी दो लाख रुपये आप अर्न कर सकते थे ना आखिर। आप मार्केट से वो पैसा निकालो जो आप पूरे जीवन भी लगा देते तो भी आप नहीं कमा पाते, तब आपको लगेगा कि भाई हाँ आपने मार्केट में बहुत कुछ तो नहीं किया लेकिन कुछ तो किया, समझ रहे हो ना। हमें सब कुछ नहीं करना है, हमें पूरे दुनिया का सारा काम नहीं करना, लेकिन कुछ तो करके दिखाना है भाई। अगर आप डॉक्टर नहीं बन सके, देखो मान लेता हूँ कि आपका एक छोटा सा बच्चा है, अगर वो डॉक्टर नहीं बन सका, है कि नहीं, अगर वो डॉक्टर नहीं बन सका, इंजीनियर नहीं बन सका या कुछ भी नहीं बन सका, इसका मतलब ये थोड़ी कि वो बेकार है। हो सकता है भाई सीईओ बन के बैठा हो कहीं पे, चेयरमैन बन के बैठा हो कहीं पे, वो तो हमारी माइंड में आता ही नहीं है, है कि नहीं है। तो इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, जरूरी नहीं है कि सब कुछ करना है, लेकिन कुछ करना है। उसी तरीके से Affle india को बेचना नहीं है भाई, होल्ड करना सही है लंबे समय में। क्यों? आपका एक लाख हुआ, दो लाख हो गया, दो लाख लेके आप क्या करोगे? कुछ हो सकता है भाई, आप मान लीजिए आपका पैसा यहाँ पर मान लीजिए कि कम से कम दस गुना हो जाए, बीस गुना हो जाए या तीस गुना हो जाए, तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि हाँ भाई चलो लोगों को मुनाफा तो हो रहा है। तो ये देख सकते हैं लगभग टू एटी रुपीज़ के आसपास ये स्टॉक दिख रहा है, और ये भी लगभग एडवर्टाइजमेंट के लिए कंपनी काम करती है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, वरना नहीं बताता भाई, है कि नहीं, वरना नहीं बताता, कोई दिक्कत की बात नहीं। एडवर्टाइजमेंट के लिए कंपनी काम करती है। लगभग पिछले एक महीने से ये स्टॉक को फोकस कर रहा हूँ, जब स्टॉक टू हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास हुआ करता था। हालांकि मैंने स्क्रीनशॉट भी लेके रखा, अगर चाहिए तो मैं प्रूफ के तौर पर दिखा दूंगा। देखोगे ये स्टॉक कितना दौड़ रहा, एक दिन में लगभग इसने कुछ नहीं दिया, लेकिन पाँच दिन में ये स्टॉक ने थोड़ा रनिंग दिखाई है। वन मंथ में स्टॉक और अच्छा खासा दौड़ा है, वन सिक्स मंथ में स्टॉक ने भाई गजब ही कर दिया भाई, कितना मुनाफा दोगे भाई, वन ट्वेंटी परसेंट के आसपास रिटर्न दे दिया। और जहां तक बात करना चाहते हो फाइव ईयर्स में, तो स्टॉक देख लीजिए आया था सिक्सटी फोर रुपीज़ में, सिक्सटी फोर रुपीज़ के आसपास फिर कितना मुनाफा दिया था भाई इसने, लगभग इसने जो है वन हंड्रेड से भी ज़्यादा दिया। फिर उसके बाद धीरे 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 आज के रेट में यहाँ पर देख सकते हो लगभग थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड के आसपास ये स्टॉक प्रॉफिट देने की कोशिश कर रहा है, सही है यहाँ पर। और ये कंपनी का नाम देख सकते हो Vertoz Advertising, यहाँ देख सकते हैं एडवर्टाइजिंग लिमिटेड, Vertoz, सही है, थोड़ा नाम सही है ना। चलो आपको प्रूफ के लिए दिखा भी देता हूँ, देख लो।
देख लो लगभग टू थर्टी रुपीज़ के आसपास था, तब से ही मैं फोकस कर रहा हूँ। यहाँ पर देख लो। तो भाई देखो, मेरा काम ये नहीं है कि जब शेयर का प्राइस ऊपर चला जाएगा तो वीडियो बनाना, मेरा काम पहले से कंपनी के ऊपर नज़र रखना है, रिसर्च करना, देखते रहना कौन सी कंपनी बेहतरीन रिटर्न दे सकती है। अब बताओ Affle india जब मैं आपको थाउजेंड रुपीज़ में बोलता था, आज के रेट में वो सिक्स थाउजेंड जाने वाला है। अब बताओ, अब सिक्स थाउजेंड ये स्टॉक महंगा हो गया ना, आखिर प्राइस बढ़ गया ना, मतलब थाउजेंड रुपीज़ का स्टॉक सिक्स थाउजेंड हो गया। अब कुछ लोग घबराते हैं भाई। उसी तरीके से हम ऐसे कुछ ऐसे बेटर बेटर स्टॉक ढूंढते रहते हैं, मतलब छोटे छोटे पौधों को हम ढूंढते रहते हैं जो आपको बड़ा मुनाफा दे पाए। एक देखो, एक इतना सा प्लांट है, ये बहुत बड़ा प्लांट है, बहुत बड़ा, ऑलरेडी ये बड़ा बन चुका है। तो हम छोटे छोटे पौधों को क्या करेंगे, देखेंगे भाई जो कि अभी बड़ा बनने लायक है, समझ रहे हो ना। ये जो छोटे छोटे पौधे हैं ना, ये आपको बड़ा मुनाफा देने की कोशिश करेंगे। तो देखो लगभग जब ये स्टॉक देखो टू थर्टी फोर रुपीज़ के आसपास, मतलब इतना बड़ा मुनाफा, इतना बड़ा मुनाफा नहीं देगा, मुझे लगता ही नहीं है कि ये स्टॉक मुनाफा नहीं देगा। कैसे नहीं देगा भाई, कैसे नहीं देगा, मैं ये पूछना चाहता हूँ। समझ में आ रहा है ना? प्रॉफिट का मतलब होता है प्रॉफिट। देखो मैं आपको दो राय नहीं बताना चाहता, एक यहाँ भाई प्रॉफिट देगा का मतलब प्रॉफिट देगा चारों तरफ से, इस तरीके से मैं आपको बोलता हूँ। लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक बार खुद भी आप रिसर्च कर लिया करो, है कि नहीं? क्योंकि मुझे पता है आज के डेट में Affle india के बारे में लोग वाह वाह कर रहे हैं, लेकिन मुझे पता है जब देखो मुझे नहीं, मैं कुछ नहीं दिखाऊंगा, लेकिन मुझे भी याद है, मैं वीडियो दिखा दूंगा, कमेंट दिखाऊंगा, सब दिखा दूंगा। स्टॉक लगभग जब मैंने बोला था सेवनटीन हंड्रेड के आसपास बोला था खरीदने के लिए, Affle india वापस आ चुका था फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास। मुझे लगता है कि मुझे तीन चार चप्पल की दुकान मुझे खुद की खोलनी पड़ गई थी, क्यों इतने सारे चप्पल मेरे पास आ चुके थे। आप चार्ट मैं, मैं नहीं देखूंगा, मुझे देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुझे याद है, क्योंकि वो पल मुझे याद है, क्योंकि वो मेरे लिए ख़राब दिन था, इस वजह से, सही है। सेवनटीन हंड्रेड का स्टॉक था और वो स्टॉक फिफ्टीन हंड्रेड पे आ चुका था या सिक्सटीन हंड्रेड के आस, आसपास आ चुका था, थोड़ा ही गिरावट हुआ था, लोगों को नुकसान हुआ था उस टाइम, बहुत सारे लोगों ने बोला। इसलिए मैं बोलना चाहता हूँ एक बार आप आँख खोल के खुद से देख लो भाई, आपको ज़्यादा संतुष्टि देखने को मिलेगी। दो दिन बाद बोलोगे भाई आपके वजह से हुआ, तीन दिन बाद बोलोगे आपके वजह से हुआ, लेकिन आप मान लीजिए कि दो साल बाद नहीं बोलोगे कि भाई आपके वजह से इतना बड़ा मुनाफा हुआ है कि नहीं है। चलो छोड़ो भाई, ये सब तो बहुत ज़्यादा होगा, ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि एक नज़र आप भी मार लो, सही है। तो यहाँ पर देख सकते हैं लगभग टू एटी टू रुपीज़ का शेयर। सबसे बड़ी बात, आराम से बात करेंगे, है ना, ज़्यादा थक जाता हूँ, सही है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कंपनी बेस्ड इन, यहाँ पर बताया जा रहा है न्यूयॉर्क सिटी, मतलब बाहर की कंपनी है भाई। न्यूयॉर्क सिटी क्या है, यूनाइटेड स्टेट। यहाँ देख सकते हैं लिस्टेड कहाँ पर हुआ है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में लगभग ये लिस्ट हुआ है कंपनी 2017 में। सोचो एडवर्टाइजमेंट में ये कंपनी एंगेज है, सही है, प्रोग्रामेटिक एडवर्टाइजिंग कंपनी है। और आजकल के डेट में भाई एडवर्टाइजमेंट इतना ज़्यादा खास हो चुका है, इतना ज़्यादा खास हो चुका, आप एक दिन खाना ना खाओ तो चलेगा, लेकिन एक दिन आप एडवर्टाइजमेंट ना देखो ऐसा हो ही नहीं सकता। मैं बोल रहा हूँ भाई, आप एक बार घर से बाहर निकलो, अगर आप अच्छी जगह, अच्छा एक डेवलप एरिया में रहते हो, एक जगह आप एक घर से बाहर निकलो, देखो चारों तरफ आपको एडवर्टाइजिंग, एडवर्टाइजिंग और एडवर्टाइजिंग ही देखने को मिलेगा, और कुछ नहीं है। एडवर्टाइजमेंट को छोड़ के और कुछ नहीं है। लेकिन मैं बहुत छोटी सी कंपनी है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। लगभग थ्री थर्टी नाइन के आसपास इसका मतलब मार्केट कैप ही देखने को मिला। शेयर का प्राइस यहाँ पर आपके सामने है, पी रेशियो देख सकते हैं एटी सिक्स के आसपास है, खास है। बुक वैल्यू लगभग फोर्टी थ्री के आसपास है, लेकिन प्रॉब्लम है Return on equity, return on capital employed यहाँ पर देख सकते हैं, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ये दोनों थोड़ा थोड़ा कम है, लेकिन दस रुपये का फेस वैल्यू है भाई। अगर कंपनी ग्रो कर दिया तो बोनस और डिविडेंड देने में ये आपको पीछा नहीं छोड़ेगी भाई, अच्छा खासा दे देगी, सही है। डेटा डेज इंप्रूव दिखाया जा रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं Affle india भी सेकंड में आपको बताया जा रहा है। सभी बहुत सारी ऐसी कंपनी है, एक दो नहीं है, बहुत सारी ऐसी कंपनी है। देखते हैं प्रमोटर्स की क्या हाल चाल है यहाँ पर, प्रमोटर्स का अच्छा खासा रहना चाहिए। नीचे दिखाओ भाई, प्रमोटर्स नहीं दिखा रहे भाई, यहाँ पर प्रमोटर्स नहीं दिखा रहे हैं। और आज के डेट में भी लोगों ने यहाँ पर काफ़ी अच्छा माल उठाया है, लगभग फोर्टी परसेंट के आसपास लोगों ने माल उठाया। और जब ये स्टॉक देख लीजिए सिक्सटी सेवेंटी के आसपास हुआ करता था तो लोग इसको भाव देते थे। आज के रेट में स्टॉक थ्री हंड्रेड के आसपास हो चुका है। सोचो कितना बड़ा इस कंपनी ने मुनाफा दिया होगा, काफ़ी अच्छा मुनाफा देने की कोशिश करता है। देखो भाई एडवर्टाइजमेंट वाली कंपनी मतलब आजकल बहुत ज़्यादा चलती है, बहुत ज़्यादा चलती है भाई। प्रमोटर्स के यहाँ पर देख सकते हो हिस्सेदारी आपको बताया जा रहा है लगभग फिफ्टी सिक्स के आसपास है। चलो अच्छी है, पब्लिक के पास यहाँ पर बताया जा रहा है फोर्टी थ्री के आसपास है, टोटल आपको हंड्रेड हो गया, अच्छी बात है। फिफ्टी सिक्स परसेंट काफ़ी ज़्यादा होता है भाई कंपनी के लिए। कंपनी में कुछ नेगेटिव थिंग भी है, वो भी देख लेंगे। न, कंपनी में कुछ नेगेटिव थिंग ये है कि प्रमोटर्स के पास जो हिस्सेदारी थी वो लगभग सेवेंटी थ्री परसेंट के आसपास था, लेकिन प्रमोटर्स ने क्या किया, थोड़ा बहुत हिस्सेदारी अब, अब घटा दिया। सेवेंटी थ्री परसेंट से अभी वो आ चुके हैं फिफ्टी सिक्स परसेंट के आसपास। और ये हुआ कब है, ये देख सकते हैं मार्च और जून के बीच में ये हुआ है। और पब्लिक की यहाँ पर हिस्सेदारी देखोगे तो पब्लिक ने लगभग यहाँ पर माल बढ़ा दिया है, लगभग पहले ट्वेंटी सिक्स परसेंट के आसपास था, आजकल के डेट में फोर्टी, फोर्टी फोर परसेंट के आसपास है। तो प्रमोटर्स ने थोड़ा माल उठाया, अब पता नहीं हो सकता प्रॉफिट बुकिंग किया होगा उन्होंने। और उसके बाद रेवेन्यू की बात की जाए तो ये आपको एनुअली बताया जा रहा है, एनुअली कंपनी काफ़ी अच्छा ग्रो हो रहा है। ये 2020 में आपको गिरावट देखने को मिला था, लेकिन फिर भी ये एनुअली कंपनी काफ़ी अच्छा ग्रो हो चुका। और यहाँ पर 2021 का जब चार्ट देखने को मिलेगा तो मुझे लगता है कि ये काफ़ी पहले अभी कितना है 21 करोड़ के आसपास है, मुझे लगता है कि ये कम से कम 24 करोड़ के आसपास आपको देखने को मिल जाएगा कंपनी, सही है। तो अब देखो भाई प्रमोटर्स ने थोड़ा बहुत माल बेचा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ देख लो, अगर प्रमोटर्स यहाँ पर फिर खरीदने की कोशिश करते हैं तो फिर ये स्टॉक बड़ा मुनाफा देगा। अगर आप वॉल्यूम को एनालाइज करते हो वॉल्यूम को, तो वॉल्यूम देख लीजिए लगभग यहाँ पर आजकल के डेट में यस्टरडे में आपको वॉल्यूम काफ़ी अच्छा देखने को मिला था, टूडे में भी आपको कुछ खास ही वॉल्यूम देखने को मिला था। और पहले मतलब कुछ देखो मतलब वॉल्यूम आपको यस्टरडे काफ़ी अच्छा देखने को मिला था, बाकी नॉर्मल था जो जनरली होते रहता है, नॉर्मल था। आपके सामने ये रहा price performance, price performance one week में सेवन परसेंट, वन मंथ में twenty four percent, three month में sixty percent, year till date में थर्टी टू परसेंट, वन ईयर में यहाँ पर देख सकते हैं आपको लगभग two sixty seven percent, three year में फोर्टी फोर परसेंट। जो भी है कंपनी जो भी है नॉर्मली वे में अच्छा खासा ही प्रॉफिट दे रहा है भाई, आ, मतलब प्रॉफिट तो है, लॉस नहीं है। और भाई आजकल के डेट में जैसे एडवर्टाइजमेंट का सोर्स बढ़ता जा रहा, उस तरीके से एडवर्टाइजमेंट करने वाली कंपनी भी काफ़ी अच्छी बढ़ती जा रही है। होता क्या है कि आपको केवल एक बार ही पैसे देने हैं, सही है, एक बार भी पैसे देना है, आपका एडवर्टाइज बोल दिया जाएगा भाई वन वीक के लिए, वन मंथ के लिए, वन ईयर के लिए किया जाएगा, सही है, उसके बाद बात खत्म। अब फिर ये दूसरे के लिए एडवर्टाइज करेंगे। तो ये क्या होता है कि बार बार घूमता रहता है, घूमता रहता है, घूमता रहता है, है कि नहीं है। अब ये बहुत सारी नई नई कंपनी आते रहती है, इस वजह से इनको ज़्यादा मुनाफा होता है। इसलिए मैं आपको बोलूँगा देखो एक बार देख लो भाई, अपनी नज़र से देख लो, किसी के ऊपर ब्लाइंडली बिलीव नहीं करना चाहिए। और मैं भी नहीं चाहता कि बार बार भाई मैं भी बार बार मतलब दो बात सुनूँ आपसे, है कि नहीं है, और आप भी उंगली उठा, सही बात नहीं है। तो मैं नहीं चाहता कि भाई मैं आपको आ, किसी तरीके से मैं अश्योरेंस दूँ, गारंटी दूँ, सब अपना अपना देखेंगे भाई, ज़्यादा अच्छा रहेगा।
और अपने फाइनेंशियल एडवाइस से एक बार देख लो, अगर वो सही बोलता है तो बस खरीद लो। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो एंजल ब्रोकिंग में अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो। एंजल ब्रोकिंग यहाँ देख सकते हैं number one stock brokerage house बताया जा रहा है। यहाँ पर अगर आप चाहो तो म्यूचुअल फंड भी खरीद सकते हो, सही है। म्यूचुअल फंड हो गया, N S C, B S C में माल वगैरह खरीद सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और सबसे बड़ी बात तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, देखो आजकल के डेट में डीमेट अकाउंट अच्छी जगह ओपन करना चाहिए। जैसे कार्वी ब्रोकरेज जैसे बहुत सारे ऐसे डीमेट अकाउंट है जहाँ पर अगर आप ओपन करते हैं तो पैसा लेके भाग जाएगा। तो ऐसे जगह डीमेट अकाउंट ओपन करें जहाँ पर आप आपका पैसा सेफ रहे, जैसे एंजल हो गया, जीरोधा हो गया, यहाँ पर आप आपका पैसा और आपका फ्यूचर सब कुछ सेफ है, सही है। और यहाँ पर कैसे लगता है तो डीमेट अकाउंट ओपन करने में बिल्कुल फ्री है, डिलीवरी चार्जेस फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है जो हर जगह लगता है, वो भी इंट्राडे में। और यहाँ पर एक ग्रुप में भी है, बिल्कुल फ्री में ओपन किया, ऐड किया जाता है। ग्रुप में आपको बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, बेचना है, नहीं बेचना है, intraday future option, short term, long term, ये सब आपको बताया जाता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके बिल्कुल फ्री में अपना डीमेट अकाउंट चुटकियों में ओपन कर सकते हैं भाई।